हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी और दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे किसानों के एक मास्टर स्ट्रोक पर। जी हां, वही किसान जो अपनी एमएसपी की मांग को सरकार से पूरा करवाने के लिए लगभग आठ वर्षों से संघर्ष कर रहे हैं। लगभग 800 किसान शहीद हुए इस लड़ाई में। पंजाब हरियाणा का बॉर्डर रोका गया, लेकिन अब दो चीजें उनके पक्ष में होने से उनका हौसला बुलंद है और उन्होंने ऐसा मास्टर स्ट्रोक चल दिया है कि जिससे लगता है कि न केवल उनके पक्ष में कानून पारित हो जाएगा जो वो चाहते हैं, जो उनके भलाई का कानून है, और उनके भलाई का कानून पारित होने से देश की 70% आबादी के भलाई का कानून जब पारित होगा तो देश के भलाई का कानून पारित हो जाएगा, बल्कि इससे मोदी सरकार बैकफुट पर आने वाली है, एनडीए में फूट पड़ सकती है। मैं सिलसिलेवार करके आपको ये सारी बातें 6-7 मिनट के अंदर रखूंगा, आप ध्यान से सुनिएगा। इसमें कुछ संविधान की बात है, कुछ आंदोलन की बात है, कुछ राजनीति की बात है। दरअसल 10 जुलाई 2024 को Punjab and Haryana high court ने आदेश किया कि कोई भी सरकार राजमार्ग नहीं रोक सकती। आप जानते हैं कि हरियाणा सरकार ने किसानों को पंजाब से दिल्ली पहुंचने से रोकने के लिए पंजाब हरियाणा बॉर्डर को बंद कर दिया है और एक दो सड़क नहीं बंद की है, कई सड़कें बंद कर रखी हैं। इस पर Punjab and Haryana high court ने 10 जुलाई को आदेश दिया कि आप ये काम नहीं कर सकते। हरियाणा सरकार supreme court में गई, वहां supreme court ने 12 जुलाई को कह दिया कि कहीं भी आपको यह शक्ति नहीं दी गई है संविधान में कि आप सड़क बंद कर दें। सड़क को खुले रखना ये आपकी जिम्मेदारी है, न कि सड़क बंद कर देना, और लोगों को आने जाने से आप नहीं रोक सकते। यानी एक तरफ जहां अब किसानों को अपनी बात के लिए, आंदोलन के लिए, शांतिपूर्ण आंदोलन के लिए भारत के किसी भी इलाके से राजधानी तक पहुंचने का रास्ता खुल गया है, वहीं एक दूसरा बदलाव जो हुआ है किसानों के पक्ष में, वह है संसद में विपक्ष का बहुत मजबूत हो जाना। दोस्तों, संसद में विपक्ष इतना मजबूत है कि सत्ता पक्ष में जो पार्टी बैठी हुई है उसके महज 240 सांसद हैं। अगर भाजपा को हटा करके से सभी पार्टियों को किसान साध लें अपने साथ, तो जो चाहेंगे वो बिल पारित करवा लेंगे। और इसके लिए टीडीपी तेलुगु देशम पार्टी और जेडीयू जनता दल यूनाइटेड, क्रमशः चंद्रबाबू नायडू की पार्टी और नीतीश कुमार जी की पार्टी, इनको निमंत्रण भेज दिया है किसानों ने कि आप हमारे प्रस्ताव पर विचार करिए और राहुल गांधी से उनका निवेदन है किसानों का कि आप प्राइवेट मेंबर बिल ले आइए सदन में। ध्यान से समझिएगा, यही संविधान की बात आ रही है। राहुल गांधी के जरिए किसान संसद में यानी लोकसभा में प्राइवेट मेंबर बिल पेश करवाना चाह रहे हैं एमएसपी पे। एमएसपी पर एक कानून बना हुआ है, लेकिन किसान उस कानून से असहमत हैं। वो अपने अनुसार एमएसपी पर कानून बनवाना चाहते हैं। वो चाहते हैं सदन में उनके द्वारा बनाए गए प्रस्ताव पर चर्चा हो। सरकार के कानून को नाकाफी मानते हैं। इसके लिए उन्होंने दो तरह की एक के बाद एक योजना बनाई है। सबसे पहले बीजेपी को छोड़कर, जी हां फिर से सुनिए, 240 लोकसभा सांसदों वाली पार्टी भाजपा, जिसके नेतृत्व में दिल्ली में गठबंधन सरकार चल रही है, उस पार्टी को अलग थलग छोड़कर कि वो किसानों की हत्या का आरोप झेल रही है पार्टी, हम उसके दरवाजे पर नहीं जाएंगे, उसको निमंत्रण नहीं देंगे, किसान नेता यह कह रहे हैं। तो बीजेपी को छोड़कर शेष सभी पार्टियों और निर्दलीय सांसदों को 8 जुलाई से ही किसान संगठनों ने निमंत्रण देना आरंभ कर दिया है कि आप सब हमारे साथ बैठक करिए और एमएसपी पर, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर हमारे जो प्रस्ताव हैं उन पर आप चर्चा करिए, विचार करिए और उसे प्राइवेट मेंबर बिल के रूप में लोकसभा में पेश करिए। यहां तक बात हुई किसान आंदोलन की, किसानों की योजना की। अब प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है और संसद में आएगा तो क्या उससे होगा, जरा इस पर संविधान को सुनिए। दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद 107 में कहा गया है, आर्टिकल 107 में, कि लोकसभा और राज्यसभा के साधारण बहुमत से कोई भी कानून पारित हो जाएगा। कानून पारित होने के लिए पहले बिल के शक्ल में उसको सदन में पेश करना जरूरी होता है। बिल कौन पेश कर सकता है? सरकार कोई भी बिल पेश कर सकती है किसी भी विषय पर, और कुछ विषयों को छोड़कर, कुछ विषय जैसे टैक्स, जैसे आर्म फोर्सेस से जुड़े विषय, क्योंकि वो बिल्कुल सरकार के काम है, तो कुछ विषयों को छोड़कर जैसे बजट से सारे विषयों पर प्राइवेट मेंबर भी बिल पेश कर सकता है। यानी कोई मेंबर, कोई लोकसभा सांसद, कोई राज्यसभा सांसद अपनी ओर से एक बिल पेश कर सकता है अनुच्छेद 107 के अनुसार।
क्या वो सांसद विपक्ष का होना जरूरी है? जी नहीं। बीजेपी के सांसद भी सांसद होने के नाते प्राइवेट मेंबर बिल पेश कर सकते हैं। यानी प्राइवेट मेंबर बिल के जरिए संसद में कोई भी सांसद कोई अधिनियम बनवाने का प्रयास कर सकता है, कानून बनवाने का प्रयास कर सकता है। किसान संगठनों के नेताओं ने संविधान में उपलब्ध प्राइवेट विधेयक के विकल्प को चुन लिया है। उनको ये लग रहा है कि इस समय संसद में जो सदस्यों की संख्या का अनुपात है, भाजपा बनाम अन्य, वो किसान आंदोलन के पक्ष में खड़ी होने वाली पार्टियों का है और इस नाते अगर उन पार्टियों के माध्यम से प्राइवेट बिल के जरिए इस बिल को पेश करवा दिया जाए तो बीजेपी भी बैकफुट पर आएगी और से सारे दल एनडीए के इस बिल को समर्थन देने के लिए विवश हो जाएंगे। अगर नहीं देंगे तो उनकी पोल खुलेगी कि वे किसान विरोधी हैं और किसान विरोधी ठप्पा लगते ही बीजेपी की क्या हाल हो गई है इस चुनाव में, ये किसी से छुपा नहीं है। तो ऐसे में कोई भी पार्टी अपने ऊपर किसान विरोधी होने का ठप्पा नहीं लगने देना चाहेगी और तब उसे मजबूरन इस प्राइवेट मेंबर बिल के साथ खड़ा होना होगा। अब तब किसान आंदोलन के लोग क्यों नहीं सीधे कह दे रहे हैं कि आप प्राइवेट बिल पेश कर दीजिए राहुल गांधी से या अखिलेश यादव से या स्टालिन से या ममता बनर्जी से, जिससे भी चाहें, या किसी सामान्य सांसद से। इसलिए नहीं कह रहे हैं क्योंकि उनको एक और राजनीति का अंदेशा है। अगर कोई बिल सपोज करिए राहुल गांधी पेश कर देते हैं, अखिलेश यादव पेश कर देते हैं या सांसद के तौर पर अपनी ओर से, तो वहां पर उस बिल पर नुक्ताचीनी निकालेंगे सत्ता पक्ष के लोग कि यह बिल किसान विरोधी है। लेकिन जब किसान आंदोलन और संगठन के लोग संसद से बाहर विपक्षी पार्टियों और एनडीए की बीजेपी के सिवाय अन्य पार्टियों के साथ बैठक करके पहले ड्राफ्ट तैयार कर लेंगे और तब उस ड्राफ्ट को लोकसभा में रखवाएंगे, राज्यसभा में रखवाएंगे, तो सत्ता पक्ष के सांसदों को यह कहने का मौका नहीं मिलेगा कि यह किसान विरोधी है, क्योंकि फिर तो किसानों द्वारा बनाया गया ड्राफ्ट है, भले उसको राहुल गांधी पेश कर रहे हैं या कोई नेता पेश कर रहा है। तो ये इतनी बड़ी मास्टर प्लान है किसान आंदोलन के लोगों की कि इससे मोदी सरकार बैकफुट पर आने जा रही है। दोस्तों, जिस तरह से किसानों के आंदोलन को मोदी सरकार ने कुचला है और जिस तरह से किसानों वाले क्षेत्र में बीजेपी हारी है, पंजाब में तो आप जान ही रहे हैं, हरियाणा में भी सीटें बहुत घट गई, यूपी ने बहुत बड़ा डेंट दिया, महाराष्ट्र किसानों का बहुत बड़ा प्रदेश। तो ऐसे में किसान संगठनों की ओर से उठाई गई वह आवाज जो बिल के ड्राफ्ट की शक्ल में विपक्ष के किसी सांसद के द्वारा, खासकर राहुल गांधी जैसे बड़े नेता के द्वारा अगर लोकसभा में पहुंचा दी गई और बीजेपी का बायकॉट करके पहुंचा दी गई और एनडीए के गैर बीजेपी सांसद अगर विवश हो गए उस ड्राफ्ट को समर्थन देने के लिए, तो आप बताइए कि यह मोदी सरकार पर कितना बड़ा संकट होगा। अगर सरकार ने विरोध किया और बिल पास हो गया तो यह सरकार की पराजय मान ली जाएगी, माना जाएगा कि मोदी सरकार विश्वास खो चुकी है। सांकेतिक तौर पर, चूंकि वो प्राइवेट मेंबर बिल होगा तो उसके पारित हो जाने या फेल हो जाने पर सरकार गिर नहीं जाएगी। लेकिन अगर सरकार ने विरोध किया और उसके विरोध में कोई बिल पास हो गया तो प्रकारांतर से तो यह मैसेज चला ही जाएगा कि लोकसभा में ये बहुमत खो चुके हैं। हां, सरकार अगर कोई बिल पेश करती है और पास नहीं होता तो सरकार गिर जाती है, कानून ये है। तो ये बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक किसान आंदोलन के नेताओं ने चल दिया है विपक्ष के माध्यम से, और यहां पर विपक्ष को अपना हथियार और यहां विपक्ष के सहारे को प्रयोग करना किसानों का हक बनता है, क्योंकि जब उन लोगों ने आंदोलन किया और सरकारों ने उनका दमन किया, भरपूर दमन किया, इसमें कोई संदेह नहीं है। आपातकाल में कभी इतना दमन नहीं हुआ था जितना आपातकाल की घोषणा किए बिना, इमरजेंसी लगाए बिना मोदी सरकार और खट्टर सरकार ने किसानों का दमन किया। ऐसा दमन कहीं भारत में किसानों का कभी नहीं हुआ था। तो उस समय इंडिया गठबंधन ने जो अपना मैनिफेस्टो जारी किया था, उसमें इन्होंने किसानों के लिए एमएसपी कानून बनाने का वादा किया था। ऐसे में जब किसान संगठन के लोग इनसे कहेंगे कि ठीक है कि आप विपक्ष में हैं, लेकिन अपना वादा पूरा करने के लिए आप प्रयास करिए, आइए हमसे जुड़कर काम करिए, और ये रास्ता है कि ये काम पूरा हो सकता है बिना सत्ता में आपके आए भी, तो किसानों के लिए लाठी बनना, सहायक बनना, मददगार बनना विपक्ष की व्यवस्था भी है और दायित्व भी, क्योंकि इन्होंने चुनाव में वादा किया था। और इस तरह से जो मैं देख पा रहा हूं राजनीति और कानून के विद्यार्थी के तौर पर, तो स्थिति साफ है कि मोदी सरकार आने वाले समय में बहुत बुरी तरह घिरने वाली है। किसानों का मुद्दा इस सरकार के गले की फांस बनने वाला है। अभी सरकार सत्ता संभालते ही जम्मू कश्मीर के आतंकवादी गतिविधियों से निपटने में नाकाम दिख रही है। अग्निवीर योजना पर जवाब देते नहीं बन रहा है। सेना के बड़े बड़े जनरल और अधिकारी, रिटायर्ड फौजी लोग जो पहले मोदी जी का गुणगान किया करते थे, आज वो सरेआम अग्निवीर के लिए इनकी आलोचना कर रहे हैं। तो आने वाले समय में जहां एक तरफ जवान दुखी हैं, दूसरी तरफ किसानों की अगर आवाज आ गई साथ में संसद में, तो मोदी सरकार के लिए ये बहुत असहज स्थिति होगी और इससे पार पाना बहुत मुश्किल होगा। तो देखते हैं आगे आगे क्या होता है, लेकिन ऐसा लगता है कि मोदी का तीसरा कार्यकाल कांटों भरा ताज है, कब तक उसे पहने रह पाते हैं, ढो पाते हैं, ये वक्त बताएगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब न किए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जय संविधान।